Hello friend, this is Alpana Singh. तो चलिए फ्रेंड देखिए आज हम आप सभी लोगों के लिए ctet january 2024 के लिए child development and pedagogy यानी कि जो आपको CDP है, ठीक है, पेपर पास वाले। तो देखिए फ्रेंड्स आज हम इसके थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, ठीक है, जिसे हिंदी में बोला जाता है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए सबसे पहले तो जो लोग अभी तक चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए हैं वे लोग कर लीजिए। हमारा चैनल है learn with Alpana. Okay friends, तो चलिए सबसे पहले हम लोग अपने पहले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखेंगे हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोग एक बात समझ लीजिए कि देखिए आप पेपर वन दीजिए या फिर पेपर टू दीजिए, ठीक है, जो पहला सेक्शन होता है वो आप लोगों का CDP का यानी कि बाल विकास का ही होता है, ठीक है। सबसे पहले आप लोगों से बाल विकास पूछा जाता है, उसके बाद आपका अगर पेपर टू है तो एसएसटी पूछा जाएगा, फिर हिंदी पूछा जाएगा, फिर संस्कृत पूछा जाएगा, ठीक है। अगर पेपर वन है तो इसके बाद आपका ईवीएस वगैरह या फिर हिंदी ये सब रहता है, ठीक है। तो यानी कि एक चीज़ आप लोग समझ लीजिए कि जो सबसे पहला सेक्शन होता है वो आप लोगों का बाल विकास का आता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। और अपने सभी फ्रेंडों को भी शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग एक साथ जुड़ करके अपना पढ़ाई कर सकें, ठीक है। और जो भी आप लोगों को समझ में ना आए वो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपका जो CDP के थर्टी क्वेश्चन हमने लेकर के आए हैं ये आपके पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन की ओर शुरुआत करेंगे और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी बहुबुद्धि सिद्धांत की आलोचना है, ठीक है। आपको बताना है कि जो बहुबुद्धि सिद्धांत की आलोचना है वो कौन सी है। देखिए सबसे पहला आपका ऑप्शन है कि बहुबुद्धि केवल प्रतिभाएं हैं जो पूर्ण रूप में बुद्धि में विद्यमान रहती हैं, ठीक है। और दूसरा है कि बहुबुद्धि शिक्षार्थियों को अपने रुझान को खोजने में मदद उपलब्ध कराती है, जो कि बिल्कुल सही है, ठीक है। यहाँ पर आलोचना यानी कि जो आपका निगेटिव वाला रहेगा वो आपको बताना है, ये तो आपका बिल्कुल सही है। तो तीसरा ऑप्शन है कि यह व्यवहारिक बुद्धि पर आवश्यकताओं से अधिक बल देती है, जो कि बिल्कुल सही है। और फोर्थ ऑप्शन है कि यह अनुभाविक साक्ष्यों को बिल्कुल भी समर्थन नहीं दे सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको आलोचना बताना है इसकी, ठीक है, यानी कि इसकी क्या कमियां हैं, इसकी क्या बुराइयां हैं, ठीक है। आलोचना का मतलब यही होता है। तो देखिए जो बहुबुद्धि सिद्धांत होता है फ्रेंड्स, ठीक है, वो जो बहुबुद्धि सिद्धांत होता है फ्रेंड्स वो देखिए आपकी केवल प्रतिभाएं होती हैं जो पूर्ण रूप से बुद्धि, बुद्धि में विद्यमान रहती है, ठीक है। तो आपका जो पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स वही आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर आपसे आलोचनाएं पूछी हैं, ठीक है, जो उसकी कमियां हैं। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वही आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि देखिए फ्रेंड जो गार्डनर है, ठीक है, उन्होंने स्पष्ट किया था कि जो बुद्धि का स्वरूप है, ठीक है, वो एकाकी यानी कि सिंगुलर होता है, ठीक है, न कि बहुकारकीय होता है। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए सेकंड ऑप्शन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स। और देखिए आज के जो क्वेश्चन है हमने आपको टाइप करके लेकर के आए हैं, ठीक है।
नहीं समझ में तो आएगा तो आप लोग हमें कमेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि निम्नलिखित में से कौन से युग्म के सही होने की संभावना कम है, ठीक है। कौन से युग्म की सही होने की संभावना कम है? तो पहला ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स क्या है यहाँ पर। पहला है बच्चे भाषा के बारे में चॉम्स्की में निश्चित ज्ञान के साथ प्रवेश करते हैं। दूसरा ऑप्शन है भाषा और विचार प्रारंभ दो भिन्न गतिविधियां हैं, ये किसने कहा है? वाइगोत्स्की ने। तीसरा है भाषा विचार पर आधारित है, पियाजे। चौथा है भाषा वातावरण में एक उद्दीपक है, वी एफ स्किनर। आपको बताना है कि जो जो युग्म है इसमें से, ठीक है, सही होने की संभावना सबसे कम है। आपको बताना है यहाँ पर जो सबसे कम सही है उसको बताना है। तो देखिए जो भाषा के बारे में चॉम्स्की ने निश्चित ज्ञान के साथ प्रवेश किया है ये तो बिल्कुल सही है, ठीक है। और जो भाषा और विचार है ये प्रारंभ दो भिन्न गतिविधियां हैं, ये वाइगोत्स्की जी कहते हैं, ये भी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। आ, और जो आपका भाषा जो विचार पर आधारित है ये तो पियाजे ने ही कहा ही है, ठीक है। तो देखिए जो भाषा वातावरण में एक उद्दीपक है ये बी एफ स्किनर, ये सबसे कम आपका आ, क्या है, सही होने की संभावना है। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स जो बी एफ स्किनर है, ठीक है, ये एक व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक है, ठीक है। तो यहाँ पर वातावरण से इनका संबंध तो होगा नहीं, ठीक है, यहाँ पर प्रकृतिवाद यहाँ पर आ जाएगा वातावरण से संबंधित। तो देखिए जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर fourth option is the right. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि सामाजिक भूमिकाओं के कारण न की, ठीक है, सामाजिक भूमिकाओं के कारण न कि वैज्ञानिक संपत्ति के कारण सौंपी गई विशिष्टताएं खाली स्थान कहलाती हैं। यानी कि सामाजिक भूमिकाओं के कारण न कि जीव वैज्ञानिक संपत्ति के कारण सौंपी गई विशिष्टताएं क्या कहलाती हैं? जेंडर भूमिका अभिवृत्ति, जेंडर भूमिका दबाव, जेंडर भूमिका रूढ़िबद्धता, जेंडर भूमिका नैदानिकी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, जेंडर भूमिका रूढ़िबद्धता। क्योंकि यहाँ पर क्या पूछा है कि सामाजिक भूमिकाओं के कारण न कि जीव वैज्ञानिक संपत्ति कारण, यानी कि सामाजिक भूमिकाओं को हटा करके, ठीक है, और यहाँ पर जीव वैज्ञानिक संपत्ति यानी कि रूढ़िबद्ध धारणाएं यहाँ पर उत्पन्न हो रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखिए फ्रेंड जो आपका सामाजिक भूमिकाओं के कारण न कि जीव वैज्ञानिक संपत्ति के कारण जो सौंपी गई विशिष्टताएं होती हैं ये जेंडर भूमिका रूढ़िबद्धता कहलाती हैं, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन नंबर आपका थर्ड ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स और देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम को अधिकतम करने के लिए सर्वाधिक उचित है। अब यहाँ पर देखिए आपसे सर्वाधिक उचित ऑप्शन पूछा है, कौन सा आंसर सही होगा, ठीक है। पहला ऑप्शन देखिए क्या है कि शिक्षक को अपनी संज्ञानात्मक शैली के साथ साथ अपने शिक्षार्थियों की संज्ञानात्मक शैली की पहचान करनी चाहिए, जो कि बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। शिक्षिका को, ठीक है, शिक्षिका या फिर शिक्षक दोनों को मान सकते हैं।
सेकेंड ऑप्शन है कि शिक्षार्थियों में वैयक्तिक भिन्नता को सहज बनाने के लिए समान शिक्षार्थियों को युग्म बनाए जा सकते हैं। देखिए, युग्म बनाना या फिर वर्गीकरण करना ये आपका निगेटिव होता है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन है कि अधिकतम परिणाम लाने के लिए शिक्षक केवल एक अधिगम शैली पर ध्यान केंद्रित करता है। देखिए, केवल जहाँ पर आता है फ्रेंड्स, ये तो आपका निगेटिव होता है, ठीक है, और केवल ध्यान केंद्रित करता है एक अधिगम शैली पर, तो ये तो आपका निगेटिव होगा, ठीक है। और चौथा ऑप्शन है कि समान संस्कृत सॉरी समान सांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाले शिक्षार्थियों को एक कक्षा में रखना चाहिए ताकि मत वैभिन्न से बचा जा सके। तो ये आपका नहीं सही होगा, ठीक है। जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट ही सही होगा। इसमें क्या दिया है कि समान सांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाले शिक्षार्थियों को एक कक्षा में रखना चाहिए ताकि मत वैभिन्न से बचा जा सके। तो यहाँ पर देखिए ये आपका नहीं होगा, जो फ़र्स्ट ऑप्शन है वही बिल्कुल सही होगा कि जो शिक्षिका है उसकी जो अपनी संज्ञानात्मक शैली के साथ साथ अपने शिक्षार्थियों की संज्ञानात्मक शैली की पहचान करनी चाहिए। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन किससे पूछा है आपको, अधिगम को अधिकतम करने के लिए पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर फ़र्स्ट ऑप्शन ही बिल्कुल करेक्ट होगा, बाकी सब आपके निगेटिव आंसर है, ठीक है। जो सबसे उपयुक्त आपका आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स और देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका खाली स्थान, ठीक है, पहले ही रिक्त स्थान दे दिया, उसके बाद है कि के अतिरिक्त निम्नलिखित सभी सीखने के रूप में आकलन को बढ़ावा देते हैं, यानी कि किसके अतिरिक्त, ठीक है, यानी कि ये चार ऑप्शन दिया है तो इसमें से एक को छोड़ करके कौन सा सीखने के रूप में आकलन को बढ़ावा देता है। पहला ऑप्शन है शिक्षार्थियों को आंतरिक पृष्ठ पोषण लेने के लिए कहना, दूसरा ऑप्शन है अवसर लेने हेतु शिक्षार्थियों के लिए एक सुरक्षित वातावरण का निर्माण करना, तीसरा है पढ़ाए गए विषय में मनन करने के लिए शिक्षार्थियों को कहना, और चौथा ऑप्शन है जितनी संभावना हो शिक्षार्थियों को लगातार परीक्षण करना। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड किसको छोड़ करके आपको बताना है। देखिए सबसे पहला है कि शिक्षार्थियों को आंतरिक पृष्ठ पोषण लेने के लिए कहना, जो कि यहाँ पर तो आपका ये पॉजिटिव होता है, ठीक है, और स, सी, सभी सीखने के रूप में आकलन को बढ़ावा देते हैं, ठीक है, यानी कि किसको छोड़ के, ये तो आपका पॉजिटिव होता है। अवसर लेने हैं तो देखिए हमने आपको पहले ही बताया है फ्रेंड कि जहाँ पर अवसर आता है ये आपका पॉजिटिव आंसर होता है, ठीक है। और तीसरा है पढ़ाए गए विषय में मनन करने के लिए शिक्षार्थियों को, देखिए जो मनन करना होता है, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है पढ़ाई के क्षेत्र में, ठीक है, पढ़, पढ़ाए गए जो विषय है, ठीक है, चिंतन मनन जैसे करना होता है, तो ये आपका पॉजिटिव होता है, ठीक है। और चौथा है आपका कि जितनी संभावना हो शिक्षार्थियों को लगातार परीक्षण करना, ये तो आपका निगेटिव होगा, ठीक है। तो जो निगेटिव है वही हमको बताना है किसको छोड़ करके, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर फोर, जितनी संभावना हो शिक्षार्थियों को लगातार परीक्षण करना के अतिरिक्त निम्नलिखित सभी सीखने के रूप में आकलन को बढ़ावा देता है, यानी कि ये सभी सीखने के रूप में आकलन को बढ़ावा देते हैं इसको छोड़ करके, ठीक है। तो जो छोड़ करके करना है वही हमारा आ, सही ऑप्शन होगा, क्योंकि हमसे गलत पूछा है, ठीक है, गलत वाला, तो आपका फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं क्या है।
इसको थोड़ा सा हम लोग छोटा कर लेते हैं क्योंकि देखिए हाँ ऑप्शन आपका नीचे है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है कि जब एक बावर्ची खाना बावर्ची, ठीक है, कोई जैसे जो खाना बनाते हैं पहले के ज़माने में उन्हें बावर्ची कहा जाता था, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, जब एक बावर्ची खाना पकाते समय खाने को चखता है तो वह खाली स्थान के समान होता है, यानी कि जब एक बावर्ची खाना पकाते समय खाने को चखता है तो वह किसके समान है? सीखने का आकलन, सीखने के लिए आकलन, सीखने के रूप में आकलन और चौथा है आकलन और सीखना। तो देखिए यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका सीखने के लिए आकलन होगा। देखिए जो सीखने के लिए आकलन होता है ना, ये आपका सबसे महत्वपूर्ण होता है क्योंकि वो टेस्ट कर रहा है तो कैसा है वो आकलन कर रहा है, ठीक है, सीखने के लिए कि ये कैसा बना है कैसा नहीं बना है। आप लोग भी देखिए कहीं भी खाना वाना पकाते होंगे या फिर किसी के भी घर में मम्मी पापा खाना, मम्मी बनाती होंगी खाना या फिर सिस्टर्स बनाती होंगी खाना, तो टेस्ट सब लोग जरूर करते हैं कि ये खाना कैसा बना है, तो उसका एक प्रकार से आकलन किया जाता है, ठीक है। तो ये सीखने के लिए आकलन होता है, ओके। तो यहाँ पर देखिए जो सेकंड ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि अंतरपरक अनुदेशन है, ठीक है, आपको बताना है कि जो अंतरपरक अनुदेशन होता है वो क्या है। पहला ऑप्शन है शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए समूहीकरण के विविध रूपों का प्रयोग करना। दूसरा ऑप्शन है कक्षा में प्रत्येक शिक्षार्थी के लिए कुछ अलग करना। तीसरा है अव्यवस्थित अथवा स्वच्छंद शिक्षार्थी गतिविधियां और चौथा है ऐसे समूहों का प्रयोग जो कभी नहीं बदलते, ठीक है। तो आपको देखिए बताना है जो अंतरपरक अनुदेशन होता है, ठीक है, उसके बारे में आपको बताना है। तो देखिए फ्रेंड, जो शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए समूहीकरण के विविध रूपों का प्रयोग करना जो होता है, ठीक है, वही आपका अंतरपरक अनुदेशन की श्रेणी में आता है। तो देखिए जो आपका पहला ऑप्शन होगा वही आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। जो अंतरपरक अनुदेशन होता है ये शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए समूहीकरण यानी कि समूहों में, ठीक है, विविध रूपों का प्रयोग करना, एक समूह में विविध रूपों का प्रयोग करना ही अंतरपरक अनुदेशन कहलाता है, ठीक है, अंतरपरक की श्रेणी में आता है। चलिए यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आए हुए हैं, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि सांस्कृतिक तथा भाषिक रूप से वैविध्यपूर्ण कक्षा में यह निश्चित करने से पहले कि शिक्षार्थी विशिष्ट शिक्षा वर्ग में आते हैं या नहीं, एक शिक्षक को करना चाहिए, यानी कि एक शिक्षक को क्या करना चाहिए। पहला ऑप्शन है माता-पिता को इसमें सम्मिलित नहीं करना चाहिए क्योंकि उनके पास अपना कार्य होता है। और दूसरा ऑप्शन है कि अक्षमता, ठीक है, अक्षमता स्थापित करने से पहले शिक्षार्थी की मातृभाषा का मूल्यांकन करना चाहिए। तीसरा है कि परंपरागत मनोवैज्ञानिकों, वैज्ञानिकों का उपयोग। और चौथा ऑप्शन है वातावरणीय कारकों को अप्रभावी बनाने के लिए बच्चों को अलग कर देना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमसे पूछा है कि सांस्कृतिक तथा भाषिक रूप से वैविध्यपूर्ण कक्षा में निश्चित करने से पहले कि शिक्षार्थी विशिष्ट शिक्षा वर्ग में आते हैं या नहीं, तो एक शिक्षक को क्या करना चाहिए, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, जो राइट ऑप्शन इसका होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड ही होगा कि जो अक्षमता स्थापित करने वाले शिक्षार्थी हैं, ठीक है, यानी कि जो अक्षम शिक्षार्थी हैं उनकी मातृभाषा का मूल्यांकन करना चाहिए, ठीक है, कि वे एक यानी कि एक शिक्षा वर्ग जो है वो विशिष्ट शिक्षा वर्ग में है या नहीं, तो सबसे पहले उनके मातृभाषा का मूल्यांकन करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा फ्रेंड्स। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है। इसको छोटा कर लेते हैं ताकि स्क्रीन पर हमारे जो क्वेश्चंस हैं वो आ जाएं। देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से खाली स्थान के अतिरिक्त सभी के कारण अधिगम अक्षमता उत्पन्न हो सकती है, यानी कि निम्नलिखित में से किसके अतिरिक्त सभी के कारण अधिगम अक्षमता उत्पन्न हो सकती है, इन चारों में से एक को बताना है जो निगेटिव है, ठीक है। पहला ऑप्शन है शिक्षक की शिक्षण शैली, दूसरा है जन्म से पहले माँ द्वारा मदिरा सेवन, तीसरा है मंद बुद्धिता और चौथा है शैशव काल के समय दिमागी बुखार, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, किसके अतिरिक्त सभी के कारण अधिगम अक्षमता उत्पन्न हो सकती है, तो देखिए किसको, किसके, यानी कि जो किसको छोड़ करके हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन बनेगा वो होगा शिक्षक की शिक्षण शैली, ठीक है। शिक्षक की शिक्षण शैली के अतिरिक्त जो सभी ये तीन कारण हैं, यानी कि जन्म से पहले माँ द्वारा मदिरा सेवन, मंद मंद बुद्धिता और चौथा क्या था, शैशव काल के समय मियादी सॉरी दिमागी बुखार, ठीक है। इन सभी के कारण देखिए अधिगम अक्षमता उत्पन्न हो सकती है, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन बनेगा वो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, यानी कि इसके अतिरिक्त, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि एक समावेशी विद्यालय, ओके, देखिए एक समावेशी विद्यालय खाली स्थान के अतिरिक्त निम्नलिखित सभी प्रश्नों पर मनन करता है, यानी कि एक जो समावेशी विद्यालय होता है, ठीक है, वो किसके अतिरिक्त निम्नलिखित सभी प्रश्नों पर मनन करता है। पहला ऑप्शन है, क्या हम यह विश्वास करते हैं कि सभी शिक्षार्थी सीख सकते हैं? बताइए आप लोग कि क्या आप विश्वास करते हैं कि जो सभी विद्यार्थी हैं वो सीख सकते हैं? तो यहाँ पर देखिए आ, क्या पूछा किसके अतिरिक्त, तो ये बिल्कुल सही है कि हम विश्वास कर सकते हैं कि जो सभी विद्यार्थी हैं वो सीख सकते हैं, ठीक है। इतना तो हमें विश्वास करना ही पड़ेगा अपने विद्यार्थियों पर, ठीक है। तो पहला तो आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन है, क्या हम अधिगम योग्य परिवेश की योजना बनाने और उसे प्रदान करने के लिए समूह में कार्य करते हैं? जी बिल्कुल करते हैं। देखिए हम कोई भी जब अधिगम करते हैं यानी कि कुछ सीखते हैं, ठीक है, तो वो एक योग्य परिवेश की, ठीक है, एक योग्य परिवेश की योजना बनाने और उसे प्रदान करने के लिए समूह में कार्य करते हैं। देखिए कितनी भी योजनाएं चलाई गई हैं, ठीक है, सीखने के तथ्य पर, यानी कि मान लीजिए आप लोग जैसे क्लास में भी आप लोग देखिए जब रहते होंगे, पढ़ाई करते रहे होंगे, तो जब आप कुछ सीखना होता था तो एक अच्छे परिवेश की बात करते रहे होंगे आप लोग, ठीक है, उसके बारे में योजना बनाते होंगे और उसे प्रदान करने के लिए एक समूह में कार्य करते होंगे, यानी कि ग्रुप में, ठीक है।
चार पाँच के ग्रुप में, दस के ग्रुप में आप लोग इतने पढ़ाई किए हैं, ठीक है? तो ग्रुप तो आप लोगों की टोली बनी ही रही होगी तो आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आना चाहिए, ठीक है? तो देखिए दूसरा, पहला और दूसरा तो बिल्कुल करेक्ट है ऑप्शन। तीसरा है क्या हम विशेष बालक की सॉरी विशेष बालक को बेहतर देखभाल उप, उपलब्ध कराने के लिए उचित तरीके से उन्हें सामान्य से अलग करते हैं? देखिए आप जब सामान्य से अलग करते हैं या फिर उनका वर्गीकरण करते हैं, ठीक है, तो ये आपका निगेटिव होता है फ्रेंड्स, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और चौथा है कि क्या हम शिक्षार्थियों की विविध आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए युक्तियाँ अपनाते हैं, जो कि बिल्कुल सही है। देखिए जो हमारे शिक्षार्थी होते हैं, ठीक है, यदि देखिए आपके जो क्लास होते हैं उसमें सभी प्रकार के शिक्षार्थी होते हैं, ठीक है, प्रतिभाशाली भी होते हैं, कम बुद्धि वाले भी होते हैं, सामान्य वाले भी होते हैं, ठीक है। तो आप सबकी आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए अपनी जो युक्तियाँ हैं वो टीचर जो होता है वो तो अपनाता ही है कि कौन सा बच्चा हमारा कैसे सीख सकता है, उसके मतलब उसके लिए हम लोग कैसे एक शिक्षण शैली जो है वो कैसे निर्माण करें, ठीक है, समझाने के लिए क्या करें बच्चे के लिए। तो ये आपका जो युक्तियाँ अपनाते हैं टीचर वो आपका पॉजिटिव होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए जो निगेटिव ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, जो निगेटिव होगा वही आपका करेक्ट होगा, क्योंकि हमसे पूछा ही था कि किसके अतिरिक्त, यानी कि ये जो आपका थर्ड ऑप्शन है इन इसके अतिरिक्त, ठीक है, ये जो आपका पहला, दूसरा और चौथा है, ठीक है, इन सभी प्रश्नों पर मनन करता है कौन, एक समावेशी विद्यालय, ठीक है। तो आपका थर्ड ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स। I hope आप लोगों को मेरी बातें सभी समझ में आ रही होंगी, ठीक है। नहीं समझ में आ रही होंगी तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगली क्लास में हम आप लोगों को और भी बेहतर तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है कि प्रतिभाशाली शिक्षार्थी खाली स्थान है, यानी कि जो प्रतिभाशाली शिक्षार्थी होता है वो अभिसारी चिंतक होता है, अपसारी चिंतक होता है, बहिर्मुखी होता है या फिर बहुत परिश्रमी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो प्रतिभाशाली शिक्षार्थी होता है वो अभि सॉरी अपसारी चिंतक होता है, यानी कि जो प्रतिभाशाली विद्यार्थी होता है वो एक ही क्वेश्चन को अनेक प्रकार से सॉल्व करता है, ठीक है। उसके पास जो थिंकिंग होती है वो अपसारी टाइप की होती है, यानी कि क्रिएटिविटी उसके अंदर बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। इस प्रकार से जो प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं वो सीखने की जल्दी क्षमता कर ले, मतलब उनके अंदर होती है क्षमता, ठीक है। और किसी भी समस्याओं का समाधान करने के लिए वो पहले ही तत्पर हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो सेकेंड ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि दिए गए वाक्य को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सर्वाधिक सर्वाधिक उचित विकल्प होगा, ठीक है। यानी कि कुछ आपको युग्म दिए गए हैं, ठीक है, उसको बताना है कि कौन सा युग्म सर्वाधिक उचित विकल्प होगा। जब बच्चे उन गतिविधियों में शामिल होते हैं, ठीक है, ठीक है, आगे है देखिए कि जो खाली स्थान होती है तब वे जल्दी फिर है खाली स्थान करते हैं, यानी कि जब बच्चे उन गतिविधियों में शामिल होते हैं जो खाली स्थान होती हैं तब वे जल्दी फिर खाली स्थान है करते हैं। तो पहला ऑप्शन क्या है, कक्षा कक्ष में उपयोगी, फिर उसके बाद है विस्मरण। दूसरा ऑप्शन है केवल उनके कार्य सॉरी उनके कक्षा कार्य प्रत्यास्मरण से संबंधित।
सी ऑप्शन है सांस्कृतिक रूप से निष्पक्षीय स्मरण, चौथा है वास्तविक जीवन में उपयोगी और सीखा। तो देखिए यहाँ पर जो आपका करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए फ्रेंड्स, ये देखिए क्या होगा कि जब बच्चे उन गतिविधियों में शामिल होते हैं जो वास्तविक जीवन में उपयोगी, ठीक है, वास्तविक जीवन में उपयोगी होती है, तब वे जल्दी सीखा सीखा करते हैं, ठीक है। देखिए जो भी उनकी जो गतिविधि होती है बच्चों में, ठीक है, उनकी जब वास्तविक जीवन में उपयोगी होती है, ठीक है, गतिविधियां, ठीक है, तब वे जल्दी सीखा करते हैं। तो ये आपका राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट होगा, बाकी सब तो आपके निगेटिव ही है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। कल से हम आप लोगों की पीपीटी देखिए फ्रेंड्स और भी अच्छे तरीके से बना करके कोशिश करेंगे लाने के लिए, ठीक है। क्वेश्चन है आपका कि सीबीएसई, ठीक है, सीबीएसई शिक्षार्थियों के लिए व्यक्तिगत गतिविधियों के स्थान पर सामूहिक गतिविधियों की सन संस्तुति करती है, ठीक है, ऐसा करने के पीछे विचार हो सकता है। यानी कि जो सीबीएसई है आपकी, वो शिक्षार्थियों के लिए व्यक्तिगत गतिविधियों के स्थान पर सामूहिक गतिविधियों की संस्तुति करती है, ठीक है, ऐसा करने के पीछे विचार हो सकता है। देखिए पहला ऑप्शन है कि व्यक्तिगत स्पर्धा के लिए प्रति नकारात्मक संवेगात्मक प्रतिक्रियाओं से उबरना उबारना जो संपूर्ण अधिगम को सामान्यीकृत हो सकी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये आपका हो सकता है, क्योंकि देखिए प्रतिस्पर्धा तो निगेटिव निगेटिव आपका होता है, लेकिन क्या दिया है कि नकारात्मक संवेगात्मक प्रक्रियाओं से उबारना, ठीक है, यहाँ पर जो नकारात्मक संवेगात्मक उसकी प्रतिक्रिया होती है उससे जो उबारना होता है, तो यहाँ पर ये जो प्रतिस्पर्धा है ये आपका पॉजिटिव यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। क्योंकि देखिए हमने आपको बताया कि प्रतिस्पर्धा निगेटिव होता है, तो आप लोग ये ध्यान मत दीजिएगा कि केवल यहाँ पर प्रतिस्पर्धा आ गया है तो ये आपका निगेटिव हो जाएगा। उसके बाद आपको पूरा ऑप्शन यानी कि जो वाक्य है, ठीक है, उसको पूरा आपको एक बार पढ़ना है कि वो लिखा क्या है। तो यहाँ पर देखिए नकारात्मक संवेगात्मक प्रक्रियाओं से उबारना जो संपूर्ण अधिगम पर सामान्यीकृत हो सकी है, ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर प्रतिस्पर्धा जो है वो पॉजिटिव है, ठीक है। प्रतिस्पर्धा तो वैसे देखिए निगेटिव होती है, लेकिन इस ऑप्शन में जो दिया है ना, इतने लंबे चौड़े इतना वाक्य दिया है, ये पूरे में ये प्रतिस्पर्धा जो है वो आपका पॉजिटिव है। दूसरा ऑप्शन है आपका कि प्रत्येक शिक्षार्थी के स्थान पर समूह में अवलोकन द्वारा शिक्षक के कार्यों को सरल बनाने के लिए। तीसरा है विद्यालयों के पास उपलब्ध समय को प्रासंगिक बनाना, जबकि उनमें से अधिकांश के पास व्यक्तिगत गतिविधियों के लिए पर्याप्त समय नहीं होता। और चौथा है आपका कि गतिविधि की ढांचागत लागत को कम करना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, जो सीबीएसई द्वारा शिक्षार्थियों के लिए व्यक्तिगत गतिविधियों के स्थान पर सामूहिक गतिविधियों की संस्तुति करने के लिए, ठीक है, उनका जो मुख्य विचार व्यक्तिगत स्पर्धा के प्रति नकारात्मक संवेगात्मक प्रक्रियाओं से उबारना हो सकता है, क्योंकि देखिए जो सामूहिक प्रतिस्पर्धाओं के द्वारा आपका जो अधिगम होता है, ठीक है, उसका सामान्यीकरण जो होता है वो अधिक हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो फर्स्ट ऑप्शन है वही आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, I hope आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे फ्रेंड्स। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे।
देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि बच्चे फ़िल्मों में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को सीख सकते हैं, यह ठीक है, यह निष्कर्ष निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक द्वारा किए गए कार्यों पर आधारित है। आपको बताना है कि जो बच्चे हैं वो फ़िल्मों में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को सीख सकते हैं। तो ये जो निष्कर्ष है फ्रेंड्स, ये निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक द्वारा किए गए कार्य पर आधारित है। पहला ऑप्शन है थानाडाइक, दूसरा है जेबी वाटसन, तीसरा है अल्बर्ट बैंडूरा और चौथा है जीन पियाजे। तो यहाँ पर देखिए जो अल्बर्ट बैंडूरा है फ्रेंड्स, ये उन्हीं के आ, आ, क्या है निष्कर्ष मनोवैज्ञानिक द्वारा किए गए कार्य पर आधारित हो सकता है। तो ये देखिए आपका जो अल्बर्ट बैंडूरा है, ठीक है, इन्हीं के जो कार्य किए गए थे इसी पर आधारित हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर राइट ऑप्शन जो होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स, लगता है क्लास लंबी हो जाएगी बट हम लोग जल्दी जल्दी अब करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन है आपका कि शिक्षार्थी फैशन शो देखकर मॉडल का अनुसरण करने के करने की कोशिश करते हैं, इस प्रकार के अनुरूपण को खाली स्थान कहा जा सकता है। यानी कि जो शिक्षार्थी हैं वो फैशन शो को देखकर मॉडल का अनुकरण करने की कोशिश करते हैं, इस प्रकार के अनुकरण को कहा जा सकता है। प्राथमिक अनुकरण, गौण अनुकरण, सामाजिक अधिगम, सामान्यीकरण। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, जो इस प्रकार के आपके अनुकरण है ये आपके सामाजिक अनुकरण हो, सॉरी असामाजिक अधिगम होता है, क्योंकि जो बच्चा है वो समाज में जाकर के सीखता है ये सब जो फैशन शो देख करके मॉडल का अनुकरण करना, ठीक है। तो यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन ही बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि यदि शिक्षार्थी पाठ के दौरान लगातार गलतियाँ करते हैं तो शिक्षक को, यानी कि जो बच्चे हैं, यानी कि जो शिक्षार्थी हैं, यदि वो पाठ के दौरान लगातार गलतियाँ करते हैं तो शिक्षक को क्या करना चाहिए। पहला ऑप्शन है अनुदेशन कार्य, समय सारणी, बैठने की व्यवस्था में परिवर्तन करना चाहिए, जो कि बिल्कुल सही होगा शायद, क्योंकि हम लोग अभी तीन ऑप्शन और देखेंगे, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है पाठ को कुछ समय के लिए छोड़ देना चाहिए और कुछ समय बाद वापस जाना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तीसरा है गलतियाँ करने वाले शिक्षार्थियों की पहचान करनी चाहिए और उनके बारे में प्राचार्य से बात करना चाहिए। तो यहाँ पर निगेटिव आपको ये सब नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि आपके बच्चे से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है तो शिक्षक को स्वयं करना है, यहाँ पर किसी से किसी की बात जाकर नहीं कहनी है, ठीक है। और चौथा ऑप्शन है कि गलतियाँ करने वाले शिक्षार्थियों को कक्षा कक्ष से बाहर खड़ा होकर देखना, सॉरी खड़ा कर देना चाहिए। तो ये तो आपका बिल्कुल ही निगेटिव होता है। देखिए जो सबसे पॉजिटिव ऑप्शन होगा कि यदि जो शिक्षार्थी वो पाठ के दौरान लगातार गलतियाँ कर रहे हैं तो जिस जो शिक्षक हैं, ठीक है, उनके अनुदेशन में, उनके कार्य में समय सारणी, ठीक है, बैठने की व्यवस्था में परिवर्तन करना चाहिए। किसको? शिक्षक को, ठीक है, शिक्षार्थियों के लिए। तो यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। ओके, देखिए क्वेश्चन है आपका कि यहाँ पर देखिए खाली स्थान रहेगा, ध्यान नहीं दिया गया, ठीक है।
किसके अतिरिक्त, ठीक है, यहाँ पर खाली स्थान है, किसके अतिरिक्त निम्नलिखित कुछ तकनीकें हैं जो परीक्षा के कारण होने वाली चिंता को दूर कर सकती हैं, ठीक है, यानी कि कौन सी ऐसे तकनीकें हैं जो परीक्षा के कारण होने वाली चिंता को दूर कर सकती हैं। पहला ऑप्शन है प्रश्न पत्र की संरचना यानी कि पैटर्न से परिचित कराना, दूसरा है परिणाम के बारे में बहुत अधिक सोचना, तीसरा है समर्थन प्राप्त करना और चौथा है विशिष्टताओं पर बल देना। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो आपका परिणाम के बारे में बहुत अधिक सोचना होता है, ठीक है, ये आपकी इसी के अतिरिक्त यानी कि इसके अतिरिक्त जो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड है, ठीक है, इसके अतिरिक्त जो परीक्षा है उसके कारण होने वाली जो चिंता है उसको दूर करती है, ठीक है। परिणाम के बारे में बहुत अधिक सोचना, देखिए जब परिणाम के बारे में आप बहुत अधिक सोचते हैं तो ये आपकी परीक्षा में बहुत बड़ी बाधक बन सकती है, ठीक है, कारण बन सकता है। तो इसके अतिरिक्त जो प्रश्न पत्र की संरचना होती है, पैटर्न, उससे परिचित होना चाहिए, समर्थन प्राप्त करना चाहिए और विशिष्टताओं पर बल देना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन आपका सेकेंड ऑप्शन होगा, क्योंकि यहाँ पर किसके अतिरिक्त पूछा है तो आपका केवल ऑप्शन नंबर टू को छोड़ करके बाकी सभी आपके परीक्षा में, सॉरी, परीक्षा के कारण जो होने वाली चिंता है ये सब दूर करती है, ठीक है, इसको छोड़ करके ऑप्शन नंबर सेकेंड को। तो चलिए ऑप्शन नंबर सेकेंड वहां पर बिल्कुल करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे, देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि ब्लूम की टेक्सोनॉमी, ठीक है, ब्लूम की टेक्सोनॉमी खाली स्थान पदानुक्रमिक व्यवस्था है कि, पहला ऑप्शन है आपका उपलब्धि लक्ष्य, दूसरा है पाठ्यचर्या संबंधी घोषणाओं, तीसरा है पठन कौशल और चौथा है संज्ञानात्मक उद्देश्यों। तो देखिए फ्रेंड, जो ब्लूम की टेक्सोनॉमी, ठीक है, खाली स्थान पदानुक्रमिक व्यवस्था है कि, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका हो जाएगा संज्ञानात्मक उद्देश्यों, ठीक है, यानी कि जो ब्लूम की टेक्सोनॉमी है वो संज्ञानात्मक उद्देश्यों पदानुक्रमिक व्यवस्था है, ठीक है। यहाँ पर ये की नहीं होगा फ्रेंड्स, ठीक है, ये आपका पता नहीं कहाँ से यहाँ पर टाइप हो गया है, ठीक है, ये गलत होगा यहाँ पर। तो देखिए जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन देखिए चलेंगे और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा लॉन्ग है बट ध्यान दीजिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है, वन मिनट, देखिए ये क्वेश्चन है आपका कि अ ब स, ठीक है, अ ब स तीन शिक्षार्थी हैं जो अंग्रेजी पढ़ते हैं, ठीक है, जो अ ब स देखिए तीन शिक्षार्थी यानी कि तीन स्टूडेंट है जो कि इंग्लिश, इंग्लिश पढ़ते हैं, ठीक है। अब देखिए अ को यह विषय रोचक लगता है, ठीक है, जो अ है उसको ये विषय जो है वो रोचक लगता है और वह सोचता है कि यह उसके भविष्य में सहायक होगा। आगे है ब अंग्रेजी इसलिए पढ़ती है क्योंकि वह कक्षा में पहला स्थान प्राप्त करती है, ठीक है। स जो है वो अंग्रेजी विषय इसलिए पढ़ता है क्योंकि उसका प्राथमिक सरोकार उत्तीर्ण होने वाले ग्रेड प्राप्त करना है। अब आगे है कि अ ब स के उद्देश्य क्रमशः क्या है? यानी कि देखिए अ, ब, स तीन स्टूडेंट हैं, ठीक है, यानी कि तीन शिक्षार्थी हैं जो कि अंग्रेजी पढ़ते हैं। तो अ को देखिए, अ तो इसलिए पढ़ता है क्योंकि उस विषय, जो विषय है उसका इंग्लिश वो उसे रोचक लगता है और वो सोचता है कि ये जो विषय है उसके भविष्य में आगे सहायक होगा, ठीक है। और जो ब है वो अंग्रेजी इसलिए पढ़ती है क्योंकि उसे कक्षा में वह पहला स्थान प्राप्त करना चाहती है, ठीक है। और जो स है वो अंग्रेजी विषय इसलिए पढ़ता है क्योंकि उसका प्राथमिक जो सरोकार है वो उत्तीर्ण होने वाले ग्रेड प्राप्त करना है, ठीक है। अब आपको बताना है कि जो अ, ब, श के उद्देश्य हैं वो क्रमशः है। पहला ऑप्शन है निपुणता निष्पादन, निष्पादन उपेक्षा, तीसरा है निष्पादन, निष्पादन उपेक्षा निपुणता, तीसरा है निष्पादन उपेक्षा निपुणता निष्पादन, और चौथा है निपुणता निष्पादन उपेक्षा निष्पादन, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपको बताना है फ्रेंड्स कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो देखिए जो आपका यहाँ पर करेक्ट होना चाहिए फ्रेंड्स वो आपका ऑप्शन नंबर ए ही होना चाहिए, निपुणता निष्पादन और निष्पादन उपेक्षा। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स जो अ ब स के उद्देश्य है वो क्रमशः निपुणता निष्पादन तथा निष्पादन उपेक्षा है। क्योंकि देखिए अ द्वारा अंग्रेजी विषय को रुचि के साथ पढ़ना, ठीक है, उसका निपुणता प्राप्त करना है। जब ब है, जो ब है, ठीक है, उसके द्वारा अच्छे अंक प्राप्त करना, उसका निष्पादन दिखाता है। और जो देखिए उसका स है, ठीक है, स शिक्षार्थी जो है उसके द्वारा केवल पास होना यह सिखाता है कि उसका उद्देश्य निष्पादन उपेक्षा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए आगे देखेंगे क्वेश्चंस क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि हालाँकि यह स्पष्ट रूप से उनकी सुरक्षा आवश्यकताओं के उल्लंघन में था, ठीक है, हालाँकि यह स्पष्ट रूप से उनकी सुरक्षा आवश्यकताओं के उल्लंघन में था, कैप्टन विक्रम बत्रा, ठीक है, कैप्टन विक्रम बत्रा अपने देश को बचाने के दौरान कारगिल युद्ध में मारे गए, संभवतः उन्हें खाली स्थान था या थी। पहला ऑप्शन अनुभव, सॉरी नवीन अनुभव की प्राप्ति की इच्छा थी, दूसरा है आत्मसिद्धि की प्राप्ति, तीसरा ऑप्शन है अपने अपनत्व संबंधी आवश्यकताओं की उपेक्षा, और चौथा है अपने परिवार के नाम की ख्याति प्राप्ति। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर उन्हें संभवतः क्या था, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए उन्हें संभवतः यानी कि जो Vikram captain sorry captain Vikram Batra थे, ठीक है, इनको देखिए आत्मसिद्धि की प्राप्ति थी, ठीक है, और ये कहाँ पर है, आपके सेकेंड ऑप्शन में है आत्मसिद्धि की प्राप्ति। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स वे अपने देश को बचाने के लिए कारगिल युद्ध के दौरान शहीद हो पाए, ठीक है, जबकि उन्हें इस बात का एहसास था कि उनका कार्य उनकी सुरक्षा आवश्यकताओं का स्पष्ट उल्लंघन था, ठीक है, तो यहाँ पर उनकी आत्मसिद्धि की प्राप्ति थी, ठीक है। चलिए यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा फ्रेंड्स। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
देखिए अगला क्वेश्चन है कि प्रतिक्रिया का विलोप होना निम्नलिखित में से किसके बाद अधिक कठिन है, ठीक है, यानी कि जो प्रतिक्रिया आपकी होती है, ठीक है, उसका विलोप होना निम्नलिखित में से किसके बाद अधिक कठिन है? आंशिक पुनर्बलन, निरंतर पुनर्बलन, दंड, मौखिक भर्त्सना। हाँ ठीक है, भर्त्सना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका आंशिक पुनर्बलन होगा। क्यों आ, क्या है? ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स जो प्रतिक्रिया का विलोप होना होता है, ठीक है, वो आंशिक पुनर्बलन के बाद अधिक कठिन होता है, क्योंकि देखिए जब पुनर्बलन फ्रेंड्स नियमित न होकर अनियमित रूप से प्रदान किया जाता है तो ऐसे पुनर्बलन को आंशिक पुनर्बलन कहते हैं, ठीक है। आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फ़र्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि खाली स्थान, ठीक है, के द्वारा निपुणता अभिविन्यास को प्रोत्साहित किया जा सकता है, यानी कि किसके द्वारा निपुणता अभिविन्यास को प्रोत्साहित किया जा सकता है। पहला ऑप्शन है शिक्षार्थियों के व्यक्तिगत प्रयासों पर ध्यान केंद्रित करने, दूसरा ऑप्शन है शिक्षार्थियों की सफलता पर परस सॉरी सफलता की परस्पर तुलना करने, तुलना तो बिल्कुल ही नहीं होगा फ्रेंड्स। तीसरा है कि गृह कार्य के रूप में बहुत अधिक अभ्यास सामग्री देकर, ये भी आपका नहीं होना चाहिए अभ्यास सामग्री देकर। तीसरा है अनपेक्षित परीक्षा लेकर। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर फ़र्स्ट ही होगा कि जो शिक्षार्थी हैं उनके व्यक्तिगत प्रयासों पर ध्यान केंद्रित करने के द्वारा निपुणता अभिविन्यास को प्रोत्साहित किया जा सकता है, ठीक है, यानी कि इसी के अनुसार निपुणता अभिविन्यास को प्रोत्साहित किया जा सकता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। ओके चलिए कोई बात नहीं, आ जा रहा है क्वेश्चन तो आने दीजिए। क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि निम्न में से किसका मिलान उचित है, ठीक है। पहला ऑप्शन है शारीरिक विकास वातावरण, दूसरा है आपका संज्ञानात्मक विकास परिपक्वता, तीसरा सामाजिक विकास वातावरण और चौथा है संवेगात्मक विकास परिपक्वता। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कि जो सामाजिक विकास है वो वातावरण से होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो सामाजिक विकास है वातावरण, ठीक है, उचित मिलान है, क्योंकि देखिए किसी बालक का या फिर व्यक्ति का, ठीक है, सामाजिक विकास उसके वातावरण पर ही निर्भर करता है, ठीक है। देखिए जो व्यक्ति होता है उस पर समाज का प्रभाव अधिक दिखाई देता है क्योंकि वह एक सामाजिक प्राणी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन जो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड होगा, बिल्कुल करेक्ट। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। थोड़ा सा इसे छोटा कर लेंगे ताकि स्क्रीन पर जो हमारे क्वेश्चन है वो अच्छे से आ जाए। देखिए अगला क्वेश्चन है कि खाली स्थान या ठीक है के अतिरिक्त निम्नलिखित सभी तथ्य संकेत करते हैं कि बच्चा कक्षा में संवेगात्मक और सामाजिक रूप से समायोजित है, ठीक है, यानी कि किसके अतिरिक्त, एक गलत होगा इसमें से और तीन सही है, वो आपको बताना है, ठीक है।
किसके अतिरिक्त निम्नलिखित सभी तथ्य संकेत करते हैं कि बच्चा कक्षा में संवेगात्मक और सामाजिक रूप से समायोजित है। पहला ऑप्शन है हम उम्र साथियों के साथ मधुर संबंधों का विकास, दूसरा है चुनौतीपूर्ण कार्यों पर ध्यान केंद्रित करना और उन्हें दृढ़तापूर्वक करते रहना, चौथा है क्रोध तथा हर्ष दोनों को प्रभावी रूप से प्र, प्रबंधित करना और चौथा है कि हम उम्र साथियों के साथ प्रतियोगिता पर दृढ़ पूर्णता पूर्वक सॉरी दृढ़ता पूर्वक ध्यान केंद्रित करना। तो यहाँ पर आपसे पूछा है फ्रेंड्स कि किसके अतिरिक्त निम्नलिखित तथ्य निम्नलिखित सभी तथ्य संकेत करते हैं कि जो बच्चा है वो कक्षा में संवेगात्मक और सामाजिक रूप से समायोजित है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो आपका राइट ऑप्शन यानी कि जो आपका निगेटिव होगा वो आपका यही होगा कि हम उम्र साथियों के साथ प्रतियोगिता पर दृढ़ता पूर्वक क्या ध्यान केंद्रित करना, ठीक है। इसको छोड़ के बाकी जो आपका वन टू थ्री ऑप्शन है, ठीक है, ये सभी तथ्य जो है तीनों, ठीक है, ये संकेत करते हैं कि जो बच्चा है वो कक्षा में संवेगात्मक और सामाजिक रूप से समायोजित है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका इनकरेक्ट है वो आपका फोर्थ होगा, तो आपका करेक्ट भी यही होगा क्योंकि हमसे पूछा ही इनकरेक्ट है यानी कि किसको छोड़ करके, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर फोर्थ होगा बिल्कुल करेक्ट। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स और देखेंगे हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन बच्चे के विकास में परिवेश की भूमिका का समर्थन करता है, ठीक है, यानी कि बच्चे के विकास में परिवेश की भूमिका का समर्थन करता है। पहला ऑप्शन है कुछ शिक्षार्थी सूचनाओं को सॉरी कुछ शिक्षार्थी सूचनाओं का जल्दी प्रक्रमण करते हैं जबकि उसी कक्षा के अन्य विद्यार्थी ऐसा नहीं कर पाते, ठीक है। तो ये आपका सही नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर परिवेश की भूमिका का समर्थन करने के लिए पूछा है फ्रेंड, ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन है कि पिछली कुछ दशक में बुद्धि लब्धांक परीक्षा में शिक्षार्थियों के औसत प्रदर्शन में लगातार वृद्धि हुई है, जो कि बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। अब देखिए जो कि पहले के पढ़े हुए लोग हैं उनका परसेंटेज कितना कम है, लेकिन देखिए अब धीरे धीरे जो औसत निकल के आ रहा है इस टाइम, ठीक है, प्रेजेंट टाइम में देखिए सबका जो परसेंटेज है वो नाइनटी नाइनटी नाइन परसेंट तक चला जा रहा है। तो पहले की जो बुद्धि लब्धांक परीक्षा थे शिक्षार्थियों के, ठीक है, औसतन अब जो है वो लगातार वृद्धि हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर ये करेक्ट हो सकता है, बट हम लोग थर्ड और फोर्थ भी देखेंगे, ठीक है। तीसरा ऑप्शन है कि एक समान जुड़वा बच्चे जिनका लालन पालन भिन्न भिन्न घरों में हुआ है उनकी बुद्धि लब्धि 0.75 के समान उच्च है, तो ऐसा ये बिल्कुल नहीं है, ठीक है। और चौथा है कि शारीरिक रूप से स्वस्थ बच्चे अक्सर नैतिक रूप से अच्छे पाए जाते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि जो शारीरिक रूप से बच्चे स्वस्थ होते हैं वो नैतिक रूप से भी अच्छे ही पाए जाते हों, ठीक है। तो ये आपका बिल्कुल सही नहीं है। तो देखिए यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल सही है कि पिछले कुछ दशकों में बुद्धि लब्धांक परीक्षा में शिक्षार्थियों के औसत प्रदर्शन में लगातार वृद्धि हुई है, ठीक है। ये आपका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा क्योंकि यहाँ पर विकास में परिवेश की भूमिका का समर्थन करने के लिए पूछा है, तो यहाँ पर आपका सबसे करेक्ट ऑप्शन सेकंड ही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। ओके, देखिए अगला क्वेश्चन है आपका कि समाजीकरण में सम्मिलित है, ठीक है, सांस्कृतिक संचरण और आपको बताना है कि सामाजिकरण में सम्मिलित है सांस्कृतिक संचरण और कौन सा, ठीक है। पहला ऑप्शन है विद्रोहियों को निरुत्साहित करना, दूसरा है व्यक्तिगत व्यक्तित्व विकास, तीसरा है बच्चों को लेबलों में समायोजित करना और चौथा है संवेगात्मक समर्थन उपलब्ध कराना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो सामाजिकरण में सम्मिलित है सांस्कृतिक संरक्षण और व्यक्तित्व सॉरी व्यक्तिक व्यक्तित्व विकास, यानी कि सेकेंड ऑप्शन ही बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो सामाजिकरण में सम्मिलित है सांस्कृतिक संरचना संचरण और व्यक्तिगत व्यक्तित्व विकास, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो समाजीकरण है, ठीक है, ये वह प्रक्रिया होती है समाजीकरण, ठीक है, जिसके फलस्वरूप व्यक्ति सामाजिक व्यवहारों को स्वीकार करता है और उसके साथ अनुकूलन करता है, ठीक है। तो यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन ही बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है। चलिए इस एक मिनट क्वेश्चन को ही हम लोग छोटा कर देते हैं ताकि हम लोग स्क्रीन पर पूरा आ जाए, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है कि एक शिक्षिका दो एक समान ग्लासों, ठीक है, देखिए एक शिक्षिका जो है वो दो एक समान ग्लासों को प्रदर्शित करती है जो जूस की समान मात्रा से भरे हुए हैं, वह उन्हें, ठीक है, वह उन्हें दो भिन्न ग्लासों में खाली करती है जिनमें से एक लंबा और दूसरा चौड़ा है। वह बच्चों को उस ग्लास की पहचान करने के लिए कहती है जिसमें जूस ज़्यादा है। प्रत्येक प्रत्युत्तर देने की लंबे ग्लास में जूस ज़्यादा है। शिक्षिका के बच्चों को खाली स्थान कठिनाई, यानी कि जो शिक्षिका है वो बच्चों को किस प्रकार की कठिनाई आ रही है, ठीक है, समायोजन की, अहम केंद्रीयता की, या फिर विकेंद्रीय सॉरी विकेंद्रीकरण की, या फिर पलटावी की। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, ये जीन पियाजे से ऐसे ही उनके क्वेश्चन आते हैं, जीन पियाजे के अनुसार ये है, ठीक है, कि जो एक शिक्षिका है वो दो एक समान ग्लासों को प्रदर्शित करती है, ठीक है, जो जूस समान मात्रा में दोनों ग्लास में भरे हुए हैं, ठीक है, लेकिन फिर बाद में वो जो शिक्षिका है वो ग्लास को जो आ, उसका जूस है, ठीक है, वो दूसरे ग्लास में भरती है जिनमें से एक ग्लास लंबा होता है और जो दूसरा ग्लास होता है वो चौड़ा होता है, ठीक है। तो जो बच्चे हैं उनको ग्लास की पहचान करने के लिए कहती है जिसमें ज़्यादा है, ठीक है। तो देखिए जो बच्चे हैं वो प्रत्युत्तर देते हैं कि जो लंबा ग्लास है उसमें जूस ज़्यादा है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि शिक्षिका के बच्चों को किस प्रकार की कठिनाई है, ठीक है, समायोजन करने में, या फिर अहम केंद्रता की, या फिर विकेंद्रीकरण की, या फिर पलटावे की। तो देखिए यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कि विकेंद्रीकरण की, ठीक है। राइट ऑप्शन जो होगा वो ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। क्योंकि देखिए जो शिक्षिका है वो बच्चों के विकेंद्रीकरण की कठिनाई है, क्योंकि देखिए फ्रेंड जो बच्चे हैं वो लंबे क्लास में ज़्यादा जूस होगा इस अवधारणा के आधार पर अपना उत्तर दे रहे हैं, ठीक है। जबकि जो चौड़ा ग्लास है उसमें भी उतना ही है, लेकिन उनको समझ नहीं आ रहे, वो विकेंद्रीकृत नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वो ऑप्शन नंबर सेकेंड थर्ड जो था वही आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि करनैल सिंह कानूनी कार्यवाही तथा खर्चे के बावजूद आयकर नहीं देते, ठीक है। करनैल सिंह है जो कानूनी कार्यवाही तथा खर्चे के बावजूद आयकर नहीं देते। वे सोचते हैं कि एक भ्रष्ट सरकार को समर्थन नहीं दे सकते जो अनावश्यक बांधों के निर्माण पर लाखों रुपए खर्च करती है। वे संभवतः कोहलबर्ग के नैतिक विकास की किस अवस्था में है, ठीक है। परंपरागत, पश्चिम परंपरागत, पूर्व परंपरागत, परा परंपरागत, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपसे क्वेश्चन किया गया है कि करनैल सिंह है, ठीक है, ये कानूनी कार्यवाही तथा खर्चों के बावजूद जो भी आय है, आयकर है वो नहीं देते हैं, ठीक है। वे सोचते हैं कि एक भ्रष्ट सरकार को समर्थन नहीं दे सकते जो अनावश्यक बाधों के निर्माण पर लाखों रुपए खर्च करते हैं, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि कोहलबर्ग के नैतिक विकास की किस अवस्था में करनैल सिंह हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो आपका करनैल सिंह है, ठीक है, ये देखिए संभवतः जो कोहलबर्ग का नैतिक विकास है, ठीक है, उसमें जो आपका पश्च परंपरागत है, ठीक है, जो पश्च परंपरागत है इसी अवस्था में है, क्योंकि देखिए ये जो सिद्धांत है फ्रेंड्स, ठीक है, ये भी सैद्धांतिक स्तर के रूप में जाना जाता है। इसमें देखिए जो व्यक्ति होता है वो स्वयं के परिप्रेक्ष्य में समाज के दृष्टिकोण को पूर्वता से ले सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड होगा, पश्च परंपरागत, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे फ्रेंड्स और देखेंगे, ये आपका लास्ट क्वेश्चन होगा आप लोगों का, ठीक है। क्वेश्चन है कि जो बुद्धि सिद्धांत बुद्धि में सम्मिलित मानसिक प्रक्रियाओं जैसे पराघटक, ठीक है, और बुद्धि द्वारा लिए जा सकने वाले विविध रूपों जैसे कि सृजनात्मक बुद्धि, ठीक है, इसको शामिल करता है, वह है। पहला ऑप्शन है स्पीयरमैन जी कारक, दूसरा ऑप्शन है स्टर्नबर्ग का बुद्धिमत्ता का त्रितंत्र सिद्धांत, तीसरा है बुद्धि का सार्वेंट सिद्धांत और चौथा है आपका थर्स्टन की प्राथमिक मानसिक योग्यता। तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग क्वेश्चन को समझिए। क्वेश्चन क्या पूछा है कि जो बुद्धि सिद्धांत बुद्धि में सम्मिलित मानसिक प्रक्रियाओं जैसे कि पराघटक पराघटक होता है, ठीक है, और बुद्धि के द्वारा लिए जा सकने वाला विविध रूपों जैसे कि सृजनात्मक बुद्धि, ठीक है, निर्माण करने वाला सृजनात्मक सृजन व्यक्ति जो होता है इसको शामिल करता है, तो वह क्या है, ठीक है। तो ये आपका देखिए जो स्टर्नबर्ग का बहु सॉरी बुद्धिमत्ता का त्रितंत्र है, ठीक है, सिद्धांत यही वो होगा, ठीक है। इसमें देखिए फ्रेंड जो बुद्धि सिद्धांत बुद्धि में सम्मिलित मानसिक प्रक्रियाओं जैसे कि पराघटक, ठीक है, और बुद्धि द्वारा लिए जा सकने वाले विविध रूपों जैसे कि सृजनात्मक बुद्धि, ठीक है, इसको शामिल करता है, तो वह स्टर्नबर्ग का बुद्धिमत्ता का त्रितंत्र सिद्धांत है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए हमने आपके थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। तो अभी तक जिन लोगों ने चैनल को लाइक एवं शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी लोग कर लीजिए, ठीक है। हमारा चैनल है at the rate learn with Alpana, या आप लोग लर्न विथ अल्पना के नाम से भी सर्च करेंगे तो तुरंत आ जाएगा, ठीक है।
तो चलिए फ्रेंड्स, लाइक शेयर सब्सक्राइब आप लोग करते रहिए, ठीक है। और आप सभी लोग प्यार देते रहिए, हम आप सभी लोगों के लिए क्वेश्चन भी कराते रहेंगे, ठीक है। कुछ दिन से गैप हो गया था, थोड़े से बिजी हो गए थे हम, ठीक है, बट कोई बात नहीं, अब आप लोगों की कंटिन्यू क्लास चलेगी, ओके। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही CDP की क्लास में, मिलते हैं अपने अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।